ये कहते सुने होंगे, हम पहले भारतवासी हैं, उसके पश्चात हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, सिख बाकी हैं। ऐसे ही हम सभी पहले साधक हैं, न वक्ता हैं, न लेखक हैं, न आश्रमधारी हैं, न व्यवस्थापक हैं, हैं लेकिन वह सेकेंडरी है। सबसे पहली चीज क्या है कि हम साधना के उद्देश्य से आए हैं। पूज्य गुरुदेव जी कहा करते थे कि जब मैं घर छोड़ा तो क्या मुझे पता था कि मैं संस्था स्थापित करूँगा, पुस्तकें लिखूंगा, प्रवचन करूंगा, विभिन्न प्रांतों में जाकर के? यह नहीं सोचा था। इतनी सी बात थी मन में कि जाऊंगा, सदगुरु संतों के सानिध्य में रहूंगा, साधना करूंगा और दुख मुक्ति का उपाय करूंगा। ये बाकी चीजें जो होती चली गई हो गई। मतलब यह है कि साधना से समझौता नहीं करनी है। जिसके लिए वस्तुतः हम आए हैं, क्यों? क्या हम नहीं चाहते हैं कि मेरा मन शांत हो? शांति को खो करके कौन सी उपलब्धि पा जाएंगे हम? क्या चाहते हैं आखिर में? उसको बचाए रखना, उसकी सुरक्षा करना, ये पहली जिम्मेदारी बनती है हमारी। लेकिन जब एक जगह रहते हैं, समूह में रहते हैं, किसी आश्रम में रहते हैं, तो जिम्मेदारी भी होती है, क्योंकि इसी आश्रम से, इसी व्यवस्था से हमारी व्यवस्था हो रही है। आखिर में हम भोजन के लिए निश्चिंत क्यों हैं? वस्त्र के लिए निश्चिंत क्यों हैं? जीवन निर्वाह के लिए हम निश्चिंत क्यों हैं? कोई तो है।
जब कोई है तो जहाँ से हमें निश्चिंतता मिल रही है उसके लिए भी हमारी जिम्मेदारी होती है, हम भी उसके लिए कुछ करें। लेकिन बात यह है कि जो कुछ आप करें, आपके अंतस में एक चीज हमेशा बनी रहे। क्या मेरा असली उद्देश्य है? शांति, उद्वेग रहित जीवन, शिकायत रहित मन, द्वेष रहित मन, बैर भावना से रहित मन। ये, ये प्रथम है, ये प्रथम है। मेरे अन्य किसी भी क्रियाकलाप से, अन्य किसी भी क्रियाकलाप से कोई भी काम मैं कर रहा हूं, ये खोता चला जा रहा है, ये खोता चला जा रहा है, भौतिक विस्तार बढ़ रहा है, अन्य बातों में मैं एक्सपर्ट होते चला जा रहा हूं, और मेरा कहना चाहिए मूलधन खोता चला जा रहा है, मेरा जो मुख्य काम है वह पिछड़ता चला जा रहा है। तो फिर क्या हुआ? उसका क्या अर्थ है? आखिर ये सारी व्यवस्था, जो कुछ भी, चाहे मैं भोजन करता हूं, चाहे मैं कपड़ा पहनता हूं, अन्य सारा कोई काम करता हूं, ये क्यों? आखिर इसके परिणाम में मुझे क्या मिलना चाहिए? यदि वह परिणाम नहीं आ रहा है तो फिर खाना खराब, पहनना खराब, अन्य सारे काम व्यर्थ गए फिर, क्योंकि उसको पाने के लिए अब और सारी चीजें की जा रही हैं। जैसे कोई आदमी एक गाय पाले, चारा दे, खिलाए पिलाए, अन्य उनकी रहने बसने की अच्छी व्यवस्था करे, क्यों कर रहा है? दूध मिले, है ना, दूध मिले, सब कुछ हो रहा है, दूध भर नहीं मिल रहा है। क्या हुआ? जो हम लोग सुनते नहीं हैं गुरुदेव जी से कि गोलमेज गांधी जी गए थे, बुलाए थे कि आओ हम स्वतंत्रता दे देंगे, आज़ादी दे देंगे। तो गए, वो तो धोखा दे रहे थे। तो घनश्याम दास जी बिरला भी गए थे। ये तो गुरुदेव जी से हम सुने, हम तो कहीं पढ़े नहीं हैं। वहाँ गए, मीटिंग होती थी, बातें चलती थी, बापूजी के फोटो खींचे जाते थे, अखबार में नाम छपता था, बस सब कुछ होता था जो होना चाहिए, हो, हो रहा था वो, और सब चीज़ें। एक चीज़ नहीं मिल रही थी, क्या? आज़ादी भर नहीं मिल रही थी। सब कुछ हो रहा था। ऐसे ही हम सब क्षेत्र में बढ़े चढ़े हो रहे हैं, सर्वत्र विकास करते चले जा रहे हैं, बस मन की शांति हम नहीं कर पा रहे हैं, मन को शांत नहीं कर पा रहे हैं। तो फिर जैसे गांधी जी के फोटो खींचने से क्या अर्थ रहा, ऐसे ही हमारी अन्य उपलब्धियों का क्या अर्थ रहा? वस्तुतः वो तो गौण है, वे होते हैं हों, न होते हों न हो। असली चीज क्या है? असली चीज है अपने जीवन को संवारना। देखिए, ये हमेशा ध्यान रखना है कि मैं अपने जीवन को बर्बाद होने से बचाऊं, ये खराब न होने पावे। कहीं ये बर्बाद हुआ ना, ये खराब हुआ ना, तो फिर फिर से उसको ठीक करने में ना कितना वक्त लगेगा, कितना हम कर पाएंगे, वो बात अलग है। ये बहुत पुरानी कहानी, न जाने कितनी बार कहे और सुने होंगे। संत तिरुवल्लुवर, उनका बहुत बड़ा समुद्र में एक स्टैचू बना हुआ है कन्याकुमारी में, जहाँ विवेकानंद रॉक है उसी के बाजू में। तो जो भी विवेकानंद रॉक में जाता है स्टीमर से, वो दोनों जगह ले जाते हैं वहाँ। तो वो तिरुवल्लुवर, उनकी एक ग्रंथ है तिरुकुलर, ऐसा क्या नाम है, ऐसा कुछ नाम है, वो नाम ही कुछ ऐसा है कि साफ उच्चारण नहीं होता है। अब्दुल कलाम जो पूर्व राष्ट्रपति थे, उनसे किसी ने शायद पूछा कि किस पुस्तक से आप बहुत प्रभावित हैं, तो उन्होंने जो पुस्तकें नाम लिया उनमें से एक यह भी है, जो संत तिरुवल्लुवर की एक पुस्तक ग्रंथ जो बहुत प्रसिद्ध है, बहुत ही वह महत्वपूर्ण है। तो उनके बारे में ये बात आती है कि कपड़ा बुनते थे लेकिन साधक थे, शांत स्वभाव वाला साधक, और ये भी प्रसिद्धि थी कि उन्हें कोई कभी क्रोधित नहीं कर सकता है। तो कपड़ा लेकर के बाजार जाते थे। एक युवक बड़ा जिद्दी, उसने क्या सोच लिया, मैं आज इनको क्रोधित करके ही रहूँगा। गया, कपड़े रखा हुआ था, थान रखे थे, कोई चादर रखी थी जिसको बिनकर ले गए थे लोगों के लिए बेचने के लिए। कहा कितने की है? पूछा कितने की है? दो रुपये की। अब युवक चादर को फाड़ दिया दो टुकड़े में और क्या कहा, अब कितने की है? एक रुपये की। एक टुकड़ा लिया कि एक रुपये की। फिर फाड़ा आठ आने की, फिर फाड़ा चार आने की, फाड़ता चला गया। अंत में जब कई टुकड़े किए तब तिरुवल्लुवर पूछा कितने की है? कहें अब अब ये किसी पैसे के नहीं है, अब ये ना बेचने लायक है, ना खरीदने लायक है, ना उपयोग लायक है, अब ये काम लायक नहीं है। लेकिन शांत रहे वो। युवक को लगा कि ये तो गड़बड़ हो रहा है, मतलब कुछ भी नहीं बोले चला जा रहा है। अंत में उन्होंने क्या किया, दो रुपया निकाला और उनको दिया। क्या कहा, ये रख लो। नहीं, मैं नहीं रखूंगा, क्योंकि आपको तो मैं चादर दे ही नहीं रहा हूं, तो मैं क्यों पैसा रखूं? उन्होंने कहा लेकिन मैंने तो आपके चादर खराब कर दिए, खराब कर दिए, इसलिए रख लो। संत तिरुवल्लुवर ने कहा बेटा ये चादर जो खराब हो गया ना, इसके रेशे में फिर से निकाल करके इसको मैं बुन सकता हूँ, लेकिन ध्यान रखना जीवन जिस दिन खराब हो जाएगा ना, उसको फिर से ठीक करना मुश्किल होगा, संभव नहीं होगा। जीवन को बर्बाद होने से बचाना। ऐसे ही हम साधक हैं, हमारी साधना बर्बाद होने से बचे, चाहे परिस्थिति बदले, चाहे अन्य किसी प्रकार से भी कोई परिवर्तन आए, साधना को बचाए रखना है, शांति को बचाए रखना है, क्योंकि इससे समझौता नहीं करनी है। वो ही चला गया, जैसे कहना मूलधन ही चला गया, करोगे क्या फिर, क्या हम पाने वाले हैं? इसलिए ये इस चीज पर हमेशा ध्यान रखना है। कुछ भी करें, जो हमारे भीतर है ना, जो हमारे भीतर है, जो कुछ हमारे भीतर है उसकी तुलना में हमारे पीछे और आगे का मामला का कोई महत्व नहीं है, वो बहुत छोटे हैं। जो कुछ हमारे भीतर है उसकी तुलना में हमारे पीछे और आगे के जो मामले हैं ना, जो कुछ भी बीता आने वाला है या जो कुछ भी आगे बाएं दाएं जो कुछ भी है, उसका उतना मूल्य नहीं है जितना मूल्य आपके भीतर है। कितना महत्वपूर्ण है आपका भीतर। मैं उसी के बारे में कह रहा था, आपका व्यक्तित्व, भीतरी परिवर्तन, इनर कन्वर्शन, जो हम सबके भीतर में जो हमारा जो महसूसी है, जिसके बारे में निरंतर हम महसूस करते रहते हैं, जो असली रूप है, वह स्वस्थ हो। और इसके लिए मैंने कहा था, उसके परिभाषाएं बताई थी कि जो पहली बात मैंने कही थी कि आप उसी अंश तक स्वस्थ हैं जिस हद तक आप जानबूझ करके व्यक्ति और परिस्थिति में अच्छाई की तलाश करते हैं। दूसरी बात, आप उसी अंश तक के आप स्वस्थ हैं जिस हद तक के आप जो आपको चोट पहुंचाया है, जिसने आपको चोट पहुंचाई है, जिसने आपके साथ अन्यायपूर्ण व्यवहार किया है, उसको आप खुल के क्षमा कर सकते हैं। उनके प्रति नफरत नहीं, द्वेष नहीं, ये भाव ये हो। तीसरी बात जो मैंने कहा कि कल कहूँगा वो क्या है, स्वस्थ व्यक्तित्व हम तब माने जाएंगे या हमारा तब स्वस्थ व्यक्तित्व हो पाएगा, मतलब अलग अलग तरह के लोगों, अलग अलग तरह के लोगों के साथ हम आसानी से व्यवहार कर सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता। देखिए, कुछ लोगों के साथ तो कोई भी व्यवहार कर सकता है, कुछ लोगों के साथ में कोई भी अच्छा व्यवहार कर सकता है, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हम लोग ज़्यादातर अपने जैसे लोगों के साथ में अच्छा व्यवहार कर पाते हैं, जैसे चाहे वो सकारात्मक हो चाहे वो नकारात्मक हो। लेकिन महत्वपूर्ण क्या है, असल में स्वस्थ व्यक्तित्व का स्वामी वह होता है जिसमें अलग-अलग स्वभावों, अलग-अलग व्यक्तित्वों, नजरियों, जीवन मूल्यों और विचारधाराओं के व्यक्तित्वों को साथ लेकर, व्यक्तियों को साथ लेकर चलने की योग्यता होती है। समूह में ऐसा नहीं है कि जैसा मेरा विचार है वैसा औरों का भी हो, वो भिन्न विचारधारा के हैं, उनका स्वभाव अलग है, उनके नजरिया अलग है, विचारधारा, जीवन मूल्य अलग अलग है। अब उन सबको समेट करके उनके साथ में व्यवहार करने की योग्यता, ये कम बड़ी बात है। आप क्या समझते हैं इसको? बहुत कठिन होता है ये। रॉकफेलर, डी रॉकफेलर ने कहा है, इस दुनिया में मैं लोगों के साथ पेश आने वाली काबिलियत को किसी भी दूसरी काबिलियत की तुलना, तुलना में मैं ज़्यादा मूल्य दूंगा। मतलब लोगों को आप लोगों के साथ में सही ढंग से आप व्यवहार कर पा रहे हैं, मतलब उनको आप लेके चल पा रहे हैं, उनसे आप काम ले पा रहे हैं, ये बहुत बड़ी योग्यता है। और ये कब होगा? जब आपका व्यक्तित्व स्वस्थ होगा। लोग अपरिचितों से तो व्यवहार करना सीख भी जाते हैं, लेकिन परिचितों के साथ व्यवहार करने का सलीका ही नहीं आता है। गुरुदेव जी भी कहा करते थे, आदमी जब बाहर जाता है घर से तो सबसे जय राम, Saheb Bandagi, गुड मॉर्निंग घर में नहीं कहता है। घर वालों के साथ में वह उतनी शालीनता और विनम्रता से व्यवहार नहीं कर पाता है जितना बाहर वालों से कर पाता है। क्यों? क्या हो गया है? अपनों से क्यों इतना आप नाराज हैं, इतनी चिढ़ क्यों है? इसलिए यह महत्वपूर्ण है कि हम ऐसे लोगों से जो हमसे विचार भिन्न रखते हों, वैसे रखते हों, उनके साथ भी जो योग्यता है ना कि हम उनके साथ में सही, हम उनको ले करके चलते हैं, उनके साथ व्यवहार कर सकते हैं, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। ऐसे कैसे होता है? आत्मसम्मान, हमारा जो आत्मसम्मान का जो स्तर है ना, वो हमारे व्यक्तित्व के सेहत के से सीधा संबंध रखता है।
मतलब क्या है? मतलब ये कह रहा हूं कि आत्मसम्मान का मतलब ये हुआ कि खुद को हम जितना अधिक पसंद करते हैं, हम खुद का जितना सम्मान करते हैं, उतना ही दूसरों को पसंद करते हैं और दूसरों का सम्मान करते हैं। हम में से बहुत लोग अपने आप से खुश नहीं हैं, ये आप ध्यान दीजिए। आपको क्या लगता है, अटपटा सा लगता होगा ये। रात में मैंने कहा था ना कि बासी भात मन से लिहेल खाए। गुरुदेव जी यूं ही वो किस्सा नहीं सुनाया करता था। एक आदमी आया, का क्या कहा, गुरुजी मेरी आंखें तो बहुत छोटी छोटी है। गुरुदेव जी ने क्या कहा, दिखाई देती है ना? हाँ दिखाई तो देती है। मतलब उनको अपनी आंख पसंद नहीं है, अपना चेहरा पसंद नहीं है, अपना डिलडौल पसंद नहीं, अपना रंग पसंद नहीं है, अपने हाथ पैर पसंद नहीं है। क्यों? अपनी योग्यता पसंद नहीं है। मतलब यह है, जब आप खुद अपने को पसंद करते हैं, अपना सम्मान करते हैं, जितने स्तर पर, जितनी मात्रा में, उतना ही आप दूसरों का भी सम्मान करेंगे और उतना ही आप दूसरों को आप पसंद करेंगे। खुद को आप जितना ज़्यादा मूल्यवान मानते हैं, जितना महत्वपूर्ण मानते हैं, उतना ही दूसरों को मूल्यवान मानते हैं, उतना ही महत्वपूर्ण आप दूसरों को मानते हैं। आप जैसे हैं, आप हम जैसे हैं, उस उस खुद को उसी रूप में, मतलब हम जैसे हैं हम उसी रूप में जब स्वीकारते हैं, तो जो दूसरा है ना, वो जैसा है उसको उसी रूप में स्वीकार पाते हैं, नहीं स्वीकार पाते हैं। समझ रहे हैं ना? मैंने कहा, अभी क्या कहा था, अपने ढंग के लोगों को जो हमारे विचारों से तालमेल करता है, उनके से तो तालमेल करना बड़ा सरल हो जाता है, लेकिन थोड़ा भिन्न विचार रखता है और कभी-कभी तो विरोधी विचार रखता है। अब्राहम लिंकन के विषय में पढ़ा था <clears throat> कि उनके कैबिनेट में, उनके जो आ, मंत्रिमंडल में ऐसे लोग भी थे, उनके सदस्यों में ऐसे भी थे जो जो उनके विरोधी विचार के थे, लेकिन वे ये जानते थे कि भले ही मेरे से भिन्न विचार रखते हैं, लेकिन इस काम को करने की जितनी योग्यता इनमें है दूसरे किसी में नहीं है। उनको वो पद दे देते थे, उनको वो पद दे देते थे, जानते थे वो अच्छी तरह से। इसलिए मैं तो ये कह रहा था यहाँ पर भाव कि हम दूसरों अपने को जिस रूप में जैसे हैं, मैं जैसा हूँ, पहले जब हम खुद को पसंद करने लगते हैं तो हम जैसे जो हैं उसको उसी रूप में स्वीकारते हैं, उसको उसी रूप में स्वीकारते हैं। तो क्या होगा, जब उसी रूप में आप स्वीकारेंगे ना, तो फिर उनके प्रति दुर्भावना नहीं जगेगी, दुर्भावना नहीं जगेगी, उनके साथ में दुराचार हम नहीं कर पाएंगे, उनके साथ में गलत व्यवहार नहीं कर पाएंगे। जो कम आत्मसम्मान वाले लोग होते हैं ना, वो कुछ लोगों के साथ तो अच्छा व्यवहार कर पाते हैं और वो भी कुछ समय तक के, लेकिन जो आत्मसम्मान से भरपूर होते हैं, उच्च आत्मसम्मान वाले होते हैं, वो लोगों के साथ में लंबे समय तक व्यवहार कर पाते हैं, अच्छा व्यवहार कर पाते हैं। लेकिन जिनका आत्मसम्मान कम है वो लंबे समय तक नहीं कर पाते हैं। उनके आत्मसम्मान की कमी, जब आत्मसम्मान की कमी होती तो जानते हैं, वो क्रोध के रूप में, अधीरता के रूप में, आलोचना, बुराई और बहस के रूप में प्रकट होती है। देखना, जहां पर क्रोध हो, उत्तेजना हो, बहस हो, संघर्ष हो, सीधा सा प्रमाण क्या है? आत्मसम्मान की कमी है, कुछ है। एक पुस्तक मैंने पढ़ी, I am the mind, मैं मन हूं, दीप त्रिवेदी की। उन्होंने क्या लिखा है? इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, सुपरियरिटी कॉम्प्लेक्स। मतलब एक होता है हीन भावना और एक होता है अहम भाव। अहम भाव जैसा कुछ होता ही नहीं है। हीन भावना को आदमी जब छुपाने का प्रयास करता है, हीन ग्रंथि जो हीन भावना है ना, उससे जब छुपाने का प्रयास करता है और जो कुछ भी करता है वही अहम भाव है। ये कमाल की बात उन्होंने लिखी है। क्या लिखा है? हम हीनता से ग्रसित हैं। दिखता तो है कि अहम से ग्रसित हैं, लेकिन अहम से ग्रसित भले ही दिख रहा हो, वस्तुतः वो हीन भावना को छिपाने के लिए वो इनकी एक प्रक्रिया है। ये एक चौंकाने वाली बात है। तो मैं ये कह रहा था कि इस प्रकार से जब कम आत्मसम्मान, आत्मसम्मान की जो कमी होती है वो क्रोध के रूप में फूटेगा, अधीरता के रूप में फूटेगा, आलोचना के रूप में, बुराई और बहस के रूप में प्रकट होती है। वे खुद को पसंद नहीं करते, इसलिए दूसरों को पसंद नहीं करते। परिणाम क्या होता है? दूसरे भी उनको बहुत कम पसंद करते हैं, कम पसंद करते हैं। इसलिए ये स्वस्थ व्यक्तित्व, इस पर चर्चा हो रही थी। स्वस्थ व्यक्तित्व वाला हम इंसान बने, हमारा व्यक्तित्व स्वस्थ हो, वही प्रकट होता है। और मैंने कहा था ना, समस्त गुणों का समुच्चय ये व्यक्तित्व है, उसको निखारना है। मैंने कहा अंदर से तरासें, अपने व्यक्तित्व में जो खुरदरापन है इसको तराशने में वक्त लगता है। ऐसा नहीं है आज शुरू करो खत्म हो जाएगा, बहुत उसको समय लगेगा। लेकिन जो ध्यान देगा और जो इस पर मेहनत करेगा वही इसके खुरदरे अंश को ठीक कर पाएगा, नहीं तो फिर वो बना ही रह जाएगा। हमारा प्रथम दायित्व है हम इसका एक काम, एक जिम्मेदारी लें और एक काम करें।